नमस्कार वन इंडिया में आपका स्वागत है भारते क्रिकेट टीम के पूर्फ कप्तान महिंदु सिंग धोनी ने 15 अगस्त के शाम सोशल मीडिया के जरिये इंटरनेशनल क्रिकेट से अपने सन्यास का एलान किया धोनी के इस तरह अचानक सन्यास लेने की खबर ने सभी को हैरान कर दिया धोनी के सन्यास पर खेल जगत के साथ साथ राजनिती और बॉलिवुड सेलिब्रिटीज ने भी अपने रियक्शन दी इसी गड़ी में बॉलिवुड अभिनेत्रिय अनुषका शर्मा ने भी अपनी प्रतिक्रिया देते हुए महेंदर सिंग धोनी को शुक्रिया कहा भारत के सबसे सफल विकेट कीपर बल्लेबाज महेंदर सिंग धोनी ने इंस्टाग्राम पोस्ट पर एलान करते वे लिखा मेरे करियर में आप सब के प्यार और सहीयोग का बहुत बहुत शुक्रिया आज शाम साथ बचकर 29 मिनिट से आप मुझे रिटायर समझे बता दे पिछले साल इंगलेंड में हुए वंडे विश्व कप के सेमी फाइनल में न्यूजलेंड के हाथो भारत की हार के बाद उन्होंने कोई मैच नहीं खेला था बताते हैं अनुष्का शर्मा ने अपने इंस्टा स्टोरी में धोनी की फोटो के साथ उनके लिए एक मैसेज लिखा अनुष्का ने लिखा शुक्रिया MSD यादो के लिए जिने हम कभी नहीं भूलेंगे महिंदर सिंग्धं धोनी टीम इंडिया के सबसे सफल कप्तानों में एग रहे है मह edited सिंग्धं धोनी के नाम वैसे तो कई रेकॉर्ड्ज है लेकिन एक ऐसा रेकॉर्ड है जो किसी के लिए भी तोड़ पाना नामुम्किन है किसी भी कप्तान के लिए अब इस रेकॉर्ड को तोड़ पाना इसलिए नामुकिन है क्योंकि ICC ने 2017 चैंपियन्स ट्रोफी के बाद इस टूर्नमेंट को ही खत्म कर दिया है अब कोई और कप्तान वर्ल्ड T20, वर्ल्ड कप और चैंपियन्स ट्रोफी के तीनों खिताब नहीं जीत पाएगा धोनी दुनिया के इकलोते ऐसे कप्तान है जिनकी कप्तानी में टीम ने तीनों ICC ट्रोफी जीती है दोजार साथ T20 वर्ल कप, दोजार ग्यारा वंडे वर्ल कप और दोजार तेरा चैंपियन्स ट्रोफी के खिताब भारत ने धोनी की ही कप्तानी में जीते हैं धोनी ने भारत के लिए 350 वंडे, 90 टेस्ट और 98 T20 इंटरनेशनल मैच खेले हैं इस खबर में फिलाल इतना ही, तमाम अपडेट्स के लिए बने रहे ये वन इंडिया के साथ